तो स्वागत है आप सभी का Fun Doo Testers में। आज हम पढ़ाई करने वाले हैं हम स्मोक टेस्ट केस कैसे लिख पाएंगे। तो अगले सेशन में हमने पढ़ाई की है कि क्या है smoke testing, smoke testing और sanity testing का डिफरेंस क्या है। तो आज हम उसका टेस्ट केसेस कैसे लिखते हैं वो हम कवर करने वाले हैं। So let's start.
Camera rolling action.
तो मैं आपको एग्जांपल से बताने वाला हूँ कि Flipkart के लिए हम कैसे टेस्ट केस लिखे। सो बेसिकली हम स्मोक टेस्ट केस एक google sheet में लिखने वाले हैं। तो सबसे पहले उसमें क्या क्या डेटा चाहिए, तो basically high level functionality, which functionality we are going to cover, उसके बाद टेस्ट केस क्या है हमारा स्मोक टेस्ट केस, उसके बाद उसका रिजल्ट क्या है, और कोई कमेंट है कि ये डेटा मेरे को चाहिए था जो नहीं मिला, ये सब चीज़ें हम यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। तो ये हो गया। और यहाँ पे रिजल्ट में आप टेस्टर हो तो आपको अच्छे से समझना चाहिए कि आ, कैसे हम एक्सेल शीट में डेटा अच्छे से लिख सकते हैं, अच्छा डॉक्यूमेंट बना सकते हैं। तो ये बेसिकली मैं यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन ऐड करना चाहता हूँ। तो लिस्ट ऑफ द आइटम्स और यहाँ पे पास एंड फेल, अगर आपका कोई और भी ऐड करना है तो आप वो कर सकते हो। और यहाँ पे मैं करूँगा सेव। तो जैसे मैं सेव करूँगा तो यहाँ पर मेरे को ड्रॉप डाउन मिल जाएगा पास और फेल का। और यहाँ पे उसको ड्रैग डाउन कर लूँगा तो यहाँ पे नीचे आ जाएगा। और इसको मैं थोड़ा सा बोल्ड कर देता हूँ एंड सेंटर अलाइंड करते हैं हम उसको, एंड फॉन्ट साइज 10 से 12 कर देते हैं। और बैकग्राउंड में कोई कलर दे देते हैं, तो प्रोडक्ट का कलर ही बेसिकली ब्लू कलर का लोगो है तो ब्लू कलर दे देते हैं। ओके, तो ये हो गया। तो ऐसा छोटा सा smoke testing हमेशा छोटा सा क्रिस्प डॉक्यूमेंट होता है, क्योंकि हमें 2 घंटे में या 1 घंटे में ख़त्म करना है। उसके बाद ये हो गया। उसके बाद हम कैसे लिख सकते हैं, तो इनिशियली ये मेरा Flipkart का प्रोडक्ट है। तो क्या होगा कि सबसे पहले मैं क्या चेक करूंगा कि लॉगिन हो रहा है या साइन अप हो रहा है या नहीं। तो सबसे पहले मैं देखूंगा कि लॉगिन और साइन अप के बारे में लिखूंगा, login sign up. So first thing is able to login, कि मैं लॉगिन कर पाऊँ या नहीं। फिर एबल टू साइन अप। तो लॉगिन और साइन अप करूंगा तो यहाँ पे मेरे को पता चल जाएगा कि यूआरएल पे नेविगेट हो रहा हूँ, फिर ये सारे के सारे फील्ड, ये सब चीज़ मेरे को करने की ज़रूरत नहीं है। जो भी फील्ड है वो सब फंक्शनल है या नहीं, लॉगिन बटन क्लिकेबल है या नहीं, ये सब चीज़ ये एक छोटे से टेस्ट में समझ में आ जाएगा। उसके बाद लॉगिन साइन अप हो गया। उसके बाद क्या है कि कैटेगरीज, यहाँ पे मेरे पास बहुत सारी कैटेगरीज है, तो ये सब कैटेगरीज पे मैं नेविगेट कर पा रहा हूँ या नहीं, ये सब मैं टेस्ट कर पाऊंगा करूंगा। तो यहाँ पे मैं टेस्ट लिखूंगा categories and able to navigate to different categories, और यहाँ पे करूंगा पास और फेल। तो जो भी है वो मैं उसके हिसाब से यहाँ पे मेंशन कर दूंगा, ठीक है।
कैटेगरीज हो गई। उसके बाद मेन फंक्शनलिटी क्या है, बिजनेस फंक्शनलिटी क्या है, तो सबसे पहले को मैं प्रोडक्ट को सर्च करूंगा और उसके बाद उसके बाद प्रोडक्ट को ऑर्डर करूंगा। तो यहाँ पे search, able to search product, able to search product. तो यहाँ पे मैंने प्रोडक्ट सर्च कर लिया और जो भी प्रोडक्ट मैं सर्च कर रहा हूँ उसको मेरे को बाई करना है। तो मैं आईफोन सर्च कर रहा हूँ और तो ये प्रोडक्ट लिस्टिंग पेज पे मैं जा रहा हूँ या नहीं और मेरे को बाई करना है। तो यहाँ पे मैं डालूंगा कि बाई प्रोडक्ट। तो प्रोडक्ट बाई में क्या होगा कि able to navigate to the listing page. यहाँ पे ये प्रोडक्ट के लिस्टिंग पेज पे आ गया। उसके बाद मेरे को जो भी, अगर मैं मोबाइल फ़ोन खरीद रहा हूँ तो मेरे को कौन से कलर का चाहिए, उसके बाद फ़ोन की साइज़ क्या चाहिए मेरे को, स्टोरेज क्या चाहिए, basically sixty four G B, one twenty eight G B, तो ये सब चीज़ें मेंशन करना है। उसके बाद डिलीवरी लोकेशन क्या है, अगर मैं जीन्स खरीद रहा हूँ या शर्ट खरीद रहा हूँ तो शर्ट का साइज़ क्या है, शर्ट का कलर क्या है, तो ये सब मतलब प्रोडक्ट का जो भी डिस्क्रिप्शन है वो मैं सिलेक्ट करना कर पाऊंगा। तो ये मेरा चेकलिस्ट हो गया। तो able to navigate to the product listing page, able to select information of the product, तो ये सब चीज़ें हो गया। तो ये मेरा टेस्ट हो गया। तो यहाँ पे ये पास है तो पास रखना है, फेल है तो फेल रखना है। तो यहाँ यहाँ पे आपको जो भी है पास है तो पास करना है, फेल है तो फेल करना है। प्रोडक्ट बाय हो गया। अब मैं अब मैं क्या करूंगा कि यहाँ पे मैंने सब सिलेक्ट कर लिया तो मैं सीधा जाऊंगा एड टू कार्ट में, और अगर रिव्यू है तो ये भी देख देख लूंगा कि अगर मैं रिव्यू को टेस्ट करना है तो able to see all the reviews और not, able to display reviews. तो रिव्यूज बाय डिफॉल्ट आ जाता है, हमें उसके लिए कुछ करना नहीं पड़ता। तो जैसे ही प्रोडक्ट लिस्टिंग पेज पे जाते हैं वो प्रोडक्ट का सारा रिव्यूज आ जाता है। तो रिव्यूज आते हैं या नहीं, उसके बाद है कार्ट में जाऊंगा। तो कार्ट में क्या करूंगा कि able to add product to the cart, और उसके बाद कार्ट में से क्या करेंगे हम, रिमूव करेंगे, able to remove product from the cart. ये हो गया। और उसको भी जो भी रिजल्ट है वो मेंशन करेंगे, पास है तो पास करेंगे, फेल है तो उसको फेल कर देंगे। और उसके बाद बाय करेंगे। तो बाय के लिए क्या है कि एबल यूजर्स सिंपली यहाँ पे हम ये लिखेंगे कि able to buy product, able to buy product लिख दिया। उसके बाद उसमें बहुत सारे पेमेंट मेथड है कि क्रेडिट कार्ड से हमें खरीदना है, डेबिट कार्ड से खरीदना है, यूपीआई से खरीदना है, कैश ऑन डिलीवरी करना है। तो वो हमें सब चीज़ को टेस्ट नहीं करना है smoke testing में। हम कोई भी एक पेमेंट मेथड ले लेंगे और उससे अगर ट्रांजेक्शन हो जाता है, एंड टू एंड जो बिजनेस सिनेरियो है वो हो जाता है, तो हम बोल सकते हैं कि स्मोक टेस्ट पास हो गया, क्योंकि हम प्रोडक्ट को टेस्ट कर सकते हैं, आगे हम जा सकते हैं। दूसरा प्रोडक्ट, दूसरा फॉर एग्जांपल नेट बैंकिंग नहीं चल रहा है तो हम रिजेक्ट नहीं कर सकते बिल, क्योंकि बाकी का सब चल रहा है। अगर बाय ही नहीं हो रहा या एड टू कार्ट के आगे हम जा नहीं रहे हैं तो हम बोल सकते हैं कि भाई ये हम बिल रिजेक्ट करते हैं क्योंकि हमें ये उसमें डिफेक्ट मिला है। तो ऐसे जो भी फंक्शनैलिटी है, जितने भी फंक्शनैलिटी, उसके बारे में स्मॉल एंड छोटा छोटा टेस्ट केस लिखा जाता है smoke testing में।
और उसके बाद रिटर्न करना है प्रोडक्ट, फिर फ्लाइट की टिकट बुक करनी है, ऑफर जोन में जाना है, ग्रोसरी क्या है, सर्च कर पा रहे हो या नहीं, फिर प्रोफाइल अपडेट करना है, लेट्स से मेरे को नाम या एड्रेस अपडेट करना है। तो वो सारा हाई लेवल फंक्शनलिटी का एक एक दो दो टेस्ट लिख के स्मोक टेस्ट पूरा एक या दो घंटे में ख़त्म हो जाता है। अब यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट क्या बात है smoke testing या स्मोक टेस्ट लिखने में कि बेसिकली हमें क्या क्या देखना है कि ये जो सारे के सारे जो टेस्ट होते हैं, यहाँ पे भी जो मैंने लिखा है able to log in, able to sign up, ये मतलब छोटे छोटे टेस्ट हो गए, तो उसमें मेरे को पता चल जाएगा कि फंक्शनलिटी चल रही है या नहीं चल रही। तो जितना कम टाइम में कर पाओगे और जितना ज़्यादा कवर कर पाओगे, ये दो ये एक चीज़ मेंशन रखना है कि स्मोक टेस्ट मतलब उतना नहीं कि एक प्रोडक्ट के लिए हमने हज़ार टेस्ट लिख दिए तो smoke testing करने में ही दो दिन चला जाएगा, ऐसा नहीं करना है। तो मिनिमल और मैक्सिमम बिजनेस क्रिटिकल फंक्शनलिटी हम कवर कर पाए, ये एक चीज़ ध्यान रखना है। दूसरा चीज़ क्या ध्यान रखना है कि जब smoke testing करते हैं तब हमें नेगेटिव सिनारियो को सोचना नहीं है। We are not going to touch any negative functionality. तो ये एक चीज हो गई कि ये हमें ध्यान रखना है smoke testing करने के टाइम। तो जैसे ही smoke testing हो गया, अब मान लो मेरे को कोई बग मिलता है तो मैंने यहाँ पे फेल तो कर दिया, अब डेवलपर को पता कैसे चलेगा कि ये मैंने फेल किया, क्योंकि smoke testing के मतलब क्या है कि मेजर फंक्शनलिटी फेल हो गई। तो यहाँ पे मैं इसके साथ ही अटैच कर सकता हूँ कि ये फॉर एग्जांपल ये ये प्रोडक्ट नहीं चल रहा है तो ये इसका मैं स्क्रीनशॉट लेता हूँ, यहाँ पे ये स्क्रीन पे मेरे को कोई मेजर फेलियर आता है, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा कि एक और अटैचमेंट का एक सीट बना दूंगा, यहाँ पे अटैचमेंट्स और स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट का मैंने एक सीट बना दिया और यहाँ पे मैं अटैच कर दूंगा। तो व्यू में जाना है मेरे को, सॉरी इंसर्ट में जाना है, image and image over cell. तो जो भी मैंने इमेज कैप्चर किया है वो यहाँ पे मैं उसको ऐड कर दूंगा। ये मेरा इमेज है, ये मैंने ऐड कर दिया क्योंकि ये स्क्रीन पे फेलियर था, तो वो as a attachment developer as a reference use कर, कर सकता है, तो आसानी से वो फिक्स कर पाएगा। तो यहाँ पे ये सीट आ, ये आ गई है और उसको हम अप्रोप्रिएट उसका बग आईडी दे देंगे। तो मान लो कि इसका बग आईडी है वन, तो बग अंडरस्कोर जीरो वन और इसको लिंक कर देंगे, वो जो टेस्ट है और ये बग है हम दोनों को लिंक कर देंगे। तो वो कैसे करते हैं कि यहाँ पे जाएंगे, राइट क्लिक करना है, get link to this cell. तो यहाँ पे मेरे को एक यहाँ पे आया link copied from the clipboard to clipboard, तो वो लिंक कॉपी हो गया। उसके बाद यहाँ पे फेल वाले में जाना है, ये वाला फेल है, तो यहाँ पे हम ऐड कर, कर देंगे कि ये स्क्रीनशॉट है या बग के बारे में है, तो स्क्रीनशॉट्स, तो यहाँ पे मैंने वो ऐड कर दिया स्क्रीनशॉट, और उसको भी हम कर देंगे कैसे कि एक ही लाइन में अच्छे से दिखे, तो उसको दिखेगा कि भाई यहाँ पे स्क्रीनशॉट है। तो ये सारा डॉक्यूमेंट ऐसे smoke testing का डॉक्यूमेंट बन गया। तो हम उसको अच्छे से बॉर्डर दे देते हैं यहाँ पे नाइसली, तो अच्छा सा दिखेगा। और ये इसको हमें अब शेयर करना है, तो हमारा जो भी टीम मेंबर है या जो भी हमारा मैनेजमेंट है या डेवलपर है, उसको जो भी जिसको भी शेयर करना है वो हम यहाँ पे आराम से शेयर कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल शेयर करना है तो कोई भी बंदे को शेयर करना है तो हम उसका मेल आईडी सिलेक्ट करके सीधा यहाँ पे लिखेंगे कि hi team, please find attached screenshot report, we have performed smoke testing for this build, and तो वो उसको मिल जाएगा ऐसे। तो ऐसे रियल टाइम में भी ऐसे ही ऑफिस में ऐसे एंड टू एंड काम होता है। तो आशा रखता हूँ कि आपको समझ में आ गया है कि स्मोक टेस्ट कैसे लिखा जाता है। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड ये वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिए और फंडू टेस्टर को जरूर से सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं कल सुबह अगले टॉपिक के साथ।